हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक तो दे चैनल हबी अन्मी तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊं कि कैसे आप अपनी घर पे बैठे एक छोटे से टेस्ट की जिरिये जान सकते हो कि आपका स्केंटाइप कैसा है जी हाँ, you can easily find out your skin type. क्योंकि हमेशा क्या होता है ना कोई भी skin care routine हो, कोई भी product हो, वो तब ही काम करता है जब आप सही skin type पे सहे products यूज़ करें या routine फॉलो करें. इसलिए हम में से बहुत सारे लोगों को हमारे skin type पता नहीं होते है और हम कभी कभी बाजार में कुछ भी मिले market से या हम किसी से सुने, वो easily हम खरीद के use करते हैं, हमको benefits मिलती भी नहीं है और हमारा skin और खराब भी हो जाता है. तो इसलिए जो भी आपके doubts है, आज इस वीडियो से मैं सारे doubts clear कर दूँगी. आप खुद ही अपना skin find out कर सकते हो कि किस type का है और अपने skin के लिए जो अच्छा है वो आप choose कर सकते हो. तो चलिए इस वीडियो को मैं शुरू करती हूँ और उससे पहले आप लोगों को बूलूँगी कि आप प्लीज इस वीडियो को like, share, subscribe करना मत भूलिए और एंट तक देखिए क्योंकि ये बहुत useful वीडियो होगा आपके लिए और एक basic तरीके से मैं आप लोगों को बताऊ तो Скेंट आप ताइपस के होते हैं फर्सिय होता है normal skin, normal skin सबसे best skin होता है क्योंकि normal skin जिनके होते हैं उनको कुछ tension लेने के जरुरुरत नहीं है, उनका स्कीन बहुत ही hydrating होता है, glow कड़ता है, बहुत ही fresh रहता है, unnecessary oiliness या dryness उनको कुछ ऐसे problems एकनी पोर्स ओपन पोर्स ब्लाक हेड्स यह सब कोई भी प्रॉब्लम उनको नहीं होता है उनका स्किन बहुत फ्रेश दिखता है जब वो सुभे उड़ते हैं बहुत ही ग्लोई रहता है तो अगर आप अपने स्किन में यह नोटिस करें तो आपका स्किन नॉर्मल है नेक्स्ट आता है ओईली स्किन में क्या होता है जो यह T-Zone है जिसमें यह forehead, nose और cheeks आते हैं इसको T-Zone कहा जाता है तो T-Zone में आपको बहुत oil दिखेगा और आपके T-Zone में जब बहुत unnecessary oil हो और अपने इधर भी cheeks में भी oil हो तब आप समझ लीजिएगा कि आपका skin oily है oily skin में problems होती है जैसे acne बहुत acne का problem होता है क्योंकि oily skin में open pores होते है तो उस open pores से dirt pollution अंदर जाके opening को clock कर देता है और उससे breakouts होते है यानि आपको acne का problem होगा और फिर blackheads और whiteheads nose के उपर क्योंकि बहुत oil secretion होता है इस area में इस वज़े से जिनके oily skin होते हैं उनको बहुत blackheads और whiteheads का problem भी हो जाता है next आता है dry skin dry skin बहुत मतलब T-zone या पूरा face उनका बहुत dry रहता है rough texture रहता है बहुती stretchy सा feel होता है red और dry patches आपको face में दिखेंगे places पे और फिर fine lines चाहे वो wrinkles हो इधर fine lines हो वो आपको notice होका जिनके dry skin होते हैं उनमें तो dry skin वालों का skin throughout the year चाहे वो कोई भी season हो mostly dry ही रहता है तो next आता है combination skin जो की dry और oily का combination है मतलब जिनका T zone oily है और बाकी area dry या normal है उनका skin है combination तो combination skin में problems देखती है कि उनका skin summer में बहुत oily हो जाता है क्योंकि वो बहुत sweat और sebum release होता है और winters में बहुत dry हो जाते हैं और oily areas होते हैं mainly forehead, nose और chin और उनको blackheads का भी problem होता है nose की उपर क्योंकि वहाँ पे सबसे जादा oil secretion होता है तो यह रहा combination skin के लक्षन, next है हमारा sensitive skin, sensitive skin वालों का क्या होता है कि उनको कोई भी product से easily reaction हो जाता है, allergy हो जाती है और redness face पे रहता है तो उनको कोई भी product यूज करने से पहले बहुत ध्यान देना चाहिए कि क्या react कर जाए, कोई भी allergic reaction हो सकता है, easily pimples आ सकते हैं, acne का problem हो सकता है sensitive skin में तो sensitive skin वालों को बहुत ही careful रहे कि अपना product चूज करना चाहिए, और हमेशा product अपलाई करने से पहले एक patch test कर लेना चाहिए, अपने face के कही भी छोटे से portion में आप वो cream या जो भी product आप लाए हो, उसको लगा के 24 hours अप चेक कर लेना, अगर आपको कोई reaction नहीं आता है, तो you यूज करें, तो यह रहे different types of skin type जिस में आता है, normal, dry, oily, combination और sensitive, अब हर skin type के हिसाब से products different होते हैं, क्योंकि हर skin type में problems, concerns, different, different होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो आप कैसे पता लगा है, कि इन में से कौनसा skin type आपका है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बहुत simple सी ची करनी है, वो है कि रात को आपको बहुत अच्छे से अपना face wash कर लेना है, और उसके बाद आपको कोई भी product नहीं use करना है, तो और कोशिश कीजिएगा कि आप AC में भी ना सोई, क्योंकि उससे भी skin में impact होता है, तो हम जो next day, जो test करने वाले है, उसमें problem आ सकती है, इसलिए मैं ये advice दे रहे हूँ, तो next day जब आप सुबह उठोगे, तो first thing आपको करना है कि आपको अपना touch और अपने visual इन दोनों senses का use करना है, तो आप ये test अपने हाथ से कर सकते हो, या फिर कोई facial tissue paper लेके उससे भी कर सकते हो, तो आपको क्या करना है, सुबह उठके ही mirror के सामने अपना हाथ या tissue paper जो भी आप use कर रहे हो, तो अगर आपको अपने पूरे face पे आप जब हाथ रख रहे हो, या tissue paper रख रहे हो, अगर आपको कुछ oilyness ना दिखे, unnecessary dryness ना दिखे, आपका skin बहुत fresh, glowy लगे, और आपको कोई भी मतलब tiredness या कुछ problem ना दिखे, तो इसका मतल आपका skin normal है, अगर आपके T-zone में मतलब इस एरिया में आपको tissue paper या अपना हाथ रख रहे हो, oil आपको feel हो, तब आप समझ लेना, आपका skin oily है, अगर आपके पूरे face में कहीं पे भी आपको oil तो दूर, बहुत dry लगे, डल लगे, ऐसा लगे कि आपका skin मतलब किसी ने खीच के रखा है, सुबह उठने के बाद, बहुती मतलब tiring सा लुक लगे, तो आप समझ लेना कि आपका skin dry है, क्योंकि dry skin में oil तो दूर, बहुती dryness, dullness रहता है, और अगर आपको लगे कि आपके T-zone में सिर्फ oil है, और बाकी face dry या normal है, तो आप समझ लीजिए का कि आपका skin combination skin है और sensitive skin वालों को तो मतलब unnecessary red patches ही सब लगते हैं, और अगर कोई product यूज़ करने के बाद, हमेशा आपको breakouts होते हो, या फिर unnecessary allergic reaction होते हो, तो आप समझ लीजिए, आपका skin बहुत sensitive है, कि वो easily हर चीज़ पे react कर जाता है, तो ऐसे simple तरीके से आप पता लगा सकते हो, कि आपका skin type कैसा है, और उसे साब से home remedy हो, या फिर market से कोई भी product हो, वो आप खरीद के apply कर सकते हो, क्योंकि हर skin type के concern और problem को ध्यान में रखते हुए, products बनाए गये है, चाहे वो makeup product हो, या फिर skincare product हो, तो आपको उसे साब से choose करना है, अब मैं दूंगी कुछ आपको tips, जो कि additional है इस video मे तो हर skin type अलग है, जैसकी मैंने आपको बोला, तो चाहे आप moisturizer यूज कर रहे हो, या फिर face wash यूज कर रहे हो, आपको अपने skin type के हिसाब से use करना है, अगर आपका skin बहुत oily है, तो आपको gel best products use करने चाहिए, अगर आपका skin बहुत dry है, तो आपको hydrating वाला cream based product use करना अगर आपका skin combination है, तो आपको gel और cream दोनों का एक mixture वैसा वाला based product आपको use करना है, और sensitive skin बाले, प्लीज कुछ भी use करने से पहले अपना patch test कर ले, और सबसे best होगा कि आप अच्छे से doctor से check up कर वालो, और doctor की सला follow करो, और normal skin बाले तो कुछ भी लगा सकते हैं, क्योंकि normal skin अगर को कोई problem नहीं है, तो अगर आपका normal skin है, आप जो भी routine follow कर रहे हो, वो follow continue कर सकते हो, और छोटी सी टिप हर skin type वालो के लिए, कि चाहे अपका skin type कुछ भी हो, प्लीज बहुत सारा पानी पीजिए, vegetables, green vegetables, fruits, खाईए, और regular थोड़ा बहुत activity यानि exercise कीजिए, अगर अगर इतना आपके पास time नहीं है, या possible नहीं है, तो at least 15 to 20 minutes walk everyday एनफ है, क्योंकि अगर हमारा health internal body अच्छा रहेगा, हम अंदर से हमारा digestion system, blood circulation यह सब अच्छा रहेगा, तो हमारी जो उसका impact है, वो अपने skin और hair पे automatic आजाएगा, तो अगर हम अंदर से अच्छे रहेंगे ना, तो हमारे body का बाहर भी अच्छा, shiny, glowy और healthy रहेगा, तो यह रहा मेरा छोटा सा tip, I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, और helpful लगा हो, और ऐसा लगा है, तो जल्दी से like button को hit कर दीजिए, और अगर आप नए हो मेरे channel पे, तो subscribe button को hit कर दे, उसके next में जो bell icon है, उसको भी click कर दे, ताकि मैं जबी भी कोई वीडियो अपलोड करो, आपको notification मेल जाए, तो यह रहा मेरा छोटा सा आपके लिए guide kind of video, आप बताईका आपको कैसा लगा, और अगर अच्छा लगा है, तो comment करके ज़रूर बताईका, और हभी अन्मी को facebook और instagram में follow कीजिए, तो झाल